So students, last class के अंदर हम लोगों ने एक्सपायरी डेट से रिलेटेड काम किया था। अब आज की इस वीडियो में आपको क्या सीखना है चलो वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो मेरे को इसके अंदर एक बग मिला था जिसे कि हमें अभी सॉल्व करना है, और उसके बाद हमें इसके अंदर जो फाइल को डिलीट करने वाली फंक्शनैलिटी है उस फंक्शनैलिटी को आज की इस वीडियो के अंदर हमें बनाना है। ठीक है, तो यहाँ पे देख लीजिए, मैंने यहाँ पे दूसरे अकाउंट से एक नया अकाउंट अभी रजिस्टर किया है और उस अकाउंट से मैं यहाँ पे लॉगिन कर रहा हूँ। पहले मैं यहाँ पे amit at the rate Gmail dot com से लॉगिन करता था, जिसके अंदर काफ़ी सारी फाइल्स हमने अपलोड कर रखी थी। ठीक है, लेकिन अभी ये stp computer का नाम से मैंने एक अकाउंट यहाँ पे रजिस्टर किया है और मैं उसे लॉगिन कर रहा हूँ। तो देखिएगा जैसे ही हम लॉगिन करेंगे तो क्या चीज़ अभी आपको देखने को मिलती है। तो देखिए जैसे ही मैंने लॉगिन के बटन पर क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या शो हो रहा है। सबसे पहले आपको आपके प्लान्स शो कर रहे हैं, बल्कि यहाँ पे ये चीज़ शो नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन यहाँ पे इस तरीके से ये शो कर रहा है। तो यही है आपका यहाँ पे एक बग जो इसके अंदर मैंने फाइंड आउट किया जब मैंने न्यू रजिस्ट्रेशन किया और उसके बाद लॉगिन किया तो। ठीक है, तो अब ये क्यों आ रहा है ऐसा, तो इसे सॉल्व कैसे होगा, तो मैं आपको बता दूं। यहाँ कोड में आइए और यहाँ पे ना आप ओपन करिए यहाँ से पीएचपी वाला जो था ना आपका, क्या बोलते हैं, प्रोफाइल डॉट पीएचपी। तो ये देखिए ये रहा प्रोफाइल डॉट पीएचपी वाला पेज। इसके अंदर जो है देखिए सबसे नीचे आपने क्या किया था, एक फंक्शन बनाया था, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए माई फाइल्स के नाम से आपने एक फंक्शन बना के रखा था और आपने यहाँ पे ये चेक किया था कि अगर आपका स्टेटस, मतलब ये प्लान का स्टेटस अगर एक्टिव होगा तो माई फाइल पे क्लिक होना चाहिए, लेकिन अगर प्लान का स्टेटस एक्टिव नहीं होगा एल्स में, मतलब एल्स का मतलब तो यही हो गया ना कि अगर फाइल का स्टेटस एक्टिव के बराबर नहीं है तो किस पे क्लिक हो जाना चाहिए, बाय स्टोरेज पे। तो यहाँ पे हो क्या रहा है, यही वाला एल्स ओपन हो जा रहा है, मतलब यही एल्स अभी आपका चल जा रहा है। ठीक है, क्योंकि अभी पी स्टेटस के अंदर एक्टिवेट भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे तो फ्री अकाउंट है। ठीक है, मतलब यहाँ पे तो अभी फ्री अकाउंट है तो यहाँ पे तो कोई प्लान एक्टिवेट होगा ही नहीं। तो जब प्लान ही एक्टिवेट नहीं है तो इसी वजह से यहाँ पे अवर प्लान इस तरीके से शो कर रहा है। तो आपको करना क्या होगा कि जो ये जो इफ़ कंडीशन आप यहाँ पे चला रहे हो ना, इसको आप तब चलाओ जब आपका फ्री प्लान ना हो। ठीक है, तो आप क्या करो, सिंपल से यहाँ पे इफ़ कंडीशन इस तरीके से पास करो और यहाँ पे आप प्लान को एक बार चेक कर लो कि क्या यहाँ पे आपका जो प्लान है वह फ्री के बराबर नहीं है। ठीक है, तो वो मैं कैसे चेक करूँगा, जो देख लीजिए ऊपर यहाँ पे ना प्लान नाम से एक वेरिएबल बना हुआ है, देख लीजिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे ऊपर देखिए प्लान के नाम से वेरिएबल बना हुआ है, ठीक है, इसी में प्लान आ रहा होगा, ठीक है। लेकिन ये जो वेरिएबल है पीएचपी का है, तो हमें इसको यूज़ करना है नीचे जावास्क्रिप्ट के अंदर। तो हम इसको कैसे यूज़ करेंगे वो देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको भी पीएचपी स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है, वो भी डुअल कोट्स के अंदर। तो मैंने डुअल कोट स्टार्ट किया, यहाँ पे मैंने पीएचपी इस तरीके से स्टार्ट किया और इसके अंदर मैं लिखूँगा किसे, प्लान को, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे अब क्या होगा कि यहाँ पे अब हम कंपैरिजन कर पाएंगे कि जो आपका प्लान है क्या वह नॉट इक्वल टू है फ्री के, मतलब क्या आपका प्लान फ्री के बराबर नहीं है। अगर आपका प्लान फ्री के बराबर नहीं है तो उसी केस में क्या होना चाहिए, ये पूरा का पूरा जो आपका कोड है ये काम करना चाहिए। तो देखिए यहाँ से मैं ब्रैकेट को यहाँ से शुरू करता हूँ और यहाँ सबसे नीचे इस तरीके से लगा देता हूँ, ठीक है। तो ये पूरी कंडीशन जो है आपकी किसके अंदर आ गई, इफ़ स्टेटमेंट के अंदर आ गई, ठीक है। मतलब अब ये कब चलेगा ये पूरा का पूरा आपका कोड, जब कोई फ्री प्लान एक्टिव नहीं होगा। सो, अगर आपका अभी फ्री प्लान एक्टिव नहीं है तो उस केस में क्या होना चाहिए वो आपको डिफाइन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सीधा आप यहाँ पे लिखिए एल्स, ठीक है। और अगर आपका फ्री प्लान है, ठीक है, मतलब अगर आपका यहाँ पे फ्री प्लान एक्टिव है तो आपका क्या कोड चलना चाहिए, तो सिंपल है, आपका जो ये ये फाइल वाला है ना ऑप्शन, इस पे क्लिक होना चाहिए। तो इसी को आप यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट कर दीजिए, ठीक है, और सेव कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या चेक किया है, सिंपल से हमने यही चेक किया है कि अगर हमारा प्लान फ्री नहीं है, ठीक है, अगर फ्री नहीं है तभी जा कर के ये कोड चले, लेकिन अगर आपका प्लान फ्री है तो क्या कोड चले, सिंपल से ये वाला, मतलब इसमें हमने क्या लिखा है कि माई फाइल्स पे क्लिक हो, ठीक है। अब आप इसे सेव कर लीजिए और अब आप इसे एक बार रिलोड करके टेस्ट करिए। तो देखिए मैंने रिलोड किया तो अब यहाँ पे क्या हुआ होगा, माई फाइल्स के ऊपर क्लिक हो गया होगा, ठीक है। अगर आपको नहीं पता चल रहा है माई फाइल्स पे क्लिक हुआ है तो मैं यहाँ पे एक फ़ाइल अपलोड कर देता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक किया और एक फ़ाइल मैंने अपलोड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आ रहा है फाइल साइज़ टू लार्ज, तो मैं कोई छोटी फ़ाइल अपलोड कर लेता हूँ। यहाँ पे बैक आता हूँ, ठीक है, और यहाँ से ये नोट्स है इसको मैं ओपन कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए फ़ाइल अपलोड सक्सेसफुली आ गया। अगर मैं यहाँ रिलोड करूँ तो देख रहे हैं यहाँ पे रिलोड करते समय क्या आ रहा है, यहाँ पे माई फाइल्स पे ही क्लिक हो रहा है, जब ही ये आपको यहाँ पे शो दिख रहा है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप इस बग को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम काम कर लेते हैं आपके इस डिलीट वाले बटन के ऊपर, ठीक है। जैसे ही इस पर क्लिक हो वैसे ही क्या होना चाहिए, ये पूरा का पूरा जो डॉक्यूमेंट है यहाँ से भी डिलीट हो जाना चाहिए और जो आपके फोल्डर में डेटा में डेटा फोल्डर में जो ये हमने रखा हुआ है ना स्टोर करके, वहाँ से भी हट जाना चाहिए। और साथ ही साथ जो हमने इसकी डिटेल्स आपके यहाँ पे, जैसे यूज़र थ्री वाला है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे रखी है ना हमने डेटाबेस के अंदर ये डिटेल, तो ये डिटेल भी आपकी डिलीट हो जानी चाहिए। तो यही तीनों चीज़ एक साथ हमें करना है इस डिलीट बटन पे क्लिक करते ही, ठीक है।
इसको कैसे करेंगे, चलिए आ जाइए यहाँ पे कोड के अंदर, और वो डिलीट वाला जो बटन था इसका कोड कहाँ पे रखा हुआ है हमने, इसका कोड हमने रखा है पेजेस फोल्डर के अंदर my files dot P H P के अंदर, ठीक है। तो ये ओपन कर लीजिए my files dot P H P, और आप क्या करिए इसके अंदर ये देखिए ये रहा आपका डिलीट बटन, ओके। अब इस डिलीट बटन में आपको क्या करना होगा, दो से तीन एट्रीब्यूट सेट करने होंगे। एट्रीब्यूट इसलिए सेट कर रहे हैं क्योंकि डिलीट करने के लिए हमें उन इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, ठीक है। तो पहला इन्फॉर्मेशन आपको इसमें सेट करना है कि जो यहाँ पे ये फ़ाइल आ रही है इस फाइल की आईडी क्या है, ठीक है। जैसे कि मैं आपको डेटाबेस में दिखाता हूँ, जैसे देखिए इस फाइल की जो आईडी है क्या है, फोर, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे इसको डिलीट करेंगे आईडी के माध्यम से, या वो कैसे होगा वो आप आगे देखिएगा, लेकिन अभी हमें क्या चाहिए, ये आईडी चाहिए, ठीक है। तो जो यहाँ देखिए ऊपर थोड़ा सा आप आएंगे ना यहाँ पे my files dot P H P के अंदर, तो देखिए यहाँ पे ना आप ऊपर निकाल रहे हो, देखो डेटा निकाल रहे हो, ठीक है, फाइल का डेटा देख रहे हैं यहाँ पे आपने निकाला ना फाइल के अंदर फाइल एरे, और इसी के माध्यम से ही ये जो एरे आ रहा है ना, इसी एरे के अंदर अगर आप आईडी की यूज़ करेंगे तो ये आपको वो आईडी निकाल के दे देगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसी फाइल एरे को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और सिंपल से नीचे आता हूँ और इसके अंदर सिंपल से एक एट्रीब्यूट सेट कर देता हूँ आईडी के नाम से ही, ठीक है। तो मैंने आईडी के नाम से ही एक एट्रीब्यूट सेट कर दिया और इसके अंदर मैं कंकैटिनेट कर दूंगा किसको, उस एरे को, ठीक है। तो मैंने एरे इस तरीके से राइट कर दिया और इसके एरे की में से मैं कौन सी की निकाल लूँगा, आईडी की, ठीक है। तो इससे क्या होगा, यहाँ आईडी में इस फाइल की आईडी आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आईडी निकाल लिया। अब हमें यहाँ पे क्या निकालना है, आईडी के साथ साथ आपको यहाँ पे फोल्डर का नाम भी इसमें सेट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक और सेट कर लीजिए एट्रीब्यूट फोल्डर के नाम से, ठीक है। तो मैंने यहाँ फोल्डर के नाम से एक एट्रीब्यूट सेट किया और इसके अंदर मुझे क्या चाहिए, इसके अंदर हमें चाहिए फोल्डर का नाम। कौन सा फोल्डर का नाम, ये जैसे है ना आ रहा है ना यहाँ पे डेटा के अंदर यूज़र टू यूज़र थ्री, ये फोल्डर का नाम है, ठीक है। और ये फोल्डर के नाम के साथ साथ आपके टेबल का भी नाम है। जैसे कि आपको याद होगा यहाँ पे ये टी एफ जो वेरिएबल देख रहे हैं ना, इसी के अंदर टेबल का नाम भी है और फोल्डर का नाम भी है। तो आप इसी वेरिएबल को, टी एफ वेरिएबल को यहाँ पे राइट कर लीजिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास फोल्डर का नाम भी हमने यहाँ पे निकाल लिया, ठीक है। अब एक और चीज़ आपको यहाँ पे चाहिए, फाइल का नेम विद एक्सटेंशन, क्योंकि फ़ाइल का नेम हमें इसलिए चाहिए एक्सटेंशन के साथ ताकि हम उस फाइल को डिलीट कर सके। तो मैं यहाँ पे फ़ाइल के नाम से एक एट्रीब्यूट लगाता हूँ और जो फाइल का नाम आ रहा है ना आपका एक्सटेंशन के साथ, वो आ रहा है इस बेस नेम वेरिएबल के अंदर। देख लीजिए, मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ, यहाँ पे देख लीजिए आपने निकाल के यहाँ रखा हुआ है बेस नेम, ठीक है। तो आप सिंपल से इस बेस नेम को ही इसके अंदर कंकैटिनेट कर दीजिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरीके से बेस नेम को कंकैटिनेट कर दिया, ठीक है। तो इतना ही यहाँ पे आपको करना है इस आइकन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, तीन एट्रीब्यूट सेट कर दिए, कौन कौन से, आईडी, फोल्डर और टेबल नेम, ठीक है। ये दोनों एक ही है, फोल्डर भी टेबल भी दोनों एक ही नेम से है, ठीक है। और यहाँ पे आपका फाइल नेम भी, ठीक है। अब इसमें क्या करो, इसको सेलेक्ट करने के लिए, इस आइकन को सेलेक्ट करने के लिए इसमें एक क्लास लगा दो आप। तो मैं डेल के नाम से, मतलब डिलीट के नाम से एक मैंने यहाँ पे क्लास लगा दिया ताकि मैं इसको सेलेक्ट कर पाऊँ, ठीक है। अब क्या करिए, इसे सेलेक्ट करना है हमें, तो यहाँ पे ठीक इसी के नीचे जहाँ ये डिव देख रहे हैं ना, इसके नीचे ही आप क्या करिए, स्क्रिप्ट को इस तरह से स्टार्ट कर लीजिए और इस स्क्रिप्ट के अंदर सिंपल से जो जे क्वेरी का कोड होता है उसको राइट करिए। सबसे पहले तो हम लिखते हैं ना डॉक्यूमेंट डॉट रेडी को कुछ इस तरह से, ठीक है। देन इसके अंदर हम कॉल बैक फंक्शन को इस तरीके से पास कर देते हैं, ओके, ठीक है। अब इसके अंदर मैं सेलेक्ट कर लूँगा किसको, सभी डिलीट बटन को। अब जरा देखिए यहाँ पे, जैसे कि मैं अगर आपको यहाँ दिखाऊँ, यहाँ तो अभी देखिए एक फ़ाइल यहाँ पे अपलोड हो रखी है, ठीक है। अगर मैं यहाँ एक और फाइल अपलोड कर देता हूँ, ये वाली, ठीक है, तो देखिए यहाँ पे दो फाइल्स हो गई, ठीक है। दो फाइल्स का मतलब दो डिलीट बटन यहाँ पे हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पहले पता लगाना होगा कि आपने किस डिलीट बटन पे क्लिक किया है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ईच मेथड का यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए कुछ इस तरह से, देखिए मैंने सेलेक्ट कर लिया डिलीट बटन को, ठीक है। और इसमें मैं ईच मेथड कुछ इस तरह से पास कर देता हूँ। तो ईच पास करने से क्या होगा, आपके सारे डिलीट के जो बटन हैं वो एक तरीके से सेलेक्ट हो गए हैं लूप के माध्यम से। फिर आप इसके अंदर कॉल बैक फंक्शन को इस तरीके से पास करिए और इसके अंदर दिस के माध्यम से आप डिलीट बटन को एक्सेस करिए, ठीक है। तो जिस डिलीट बटन के ऊपर कोई भी एक्शन परफॉर्म होगा वही बटन आपका इस दिस के अंदर आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैं इसमें क्लिक क्लिक इवेंट लगाता हूँ, ठीक है, दिस डॉट क्लिक, और इसके अंदर मैं कॉल बैक फंक्शन को पास करता हूँ। मतलब कि जब आपका ये डिलीट बटन पे क्लिक होगा तो क्या होना चाहिए, वो यहाँ पे आप डिफाइन कर दीजिए, ओके। सो मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ कि जिस बटन पे क्लिक हुआ है, ठीक है, तो मैंने यहाँ पे जिस बटन पे क्लिक हुआ है उसको कैसे एक्सेस किया, दिस के माध्यम से, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा जिस बटन पे क्लिक हुआ है उसके अंदर एक एट्रीब्यूट पास हो रखा है, किस नाम से, आईडी के नाम से। तो मैं उस आईडी के नाम का जो एट्रीब्यूट है उसको मैं यहाँ पे निकाल लिया है, आईडी एट्रीब्यूट की वैल्यू को, ठीक है। और इसको मैं रख लेता हूँ एक वेरिएबल के अंदर, तो मैं आईडी नाम से ही वेरिएबल बना देता हूँ, ठीक है। और अगर मैं आपको इसे अलर्ट करके दिखाऊं तो देखिएगा ये सही से आपका काम करेगा। सेव कर लेता हूँ मैं इसको, रन करता हूँ, ओके। तो यहाँ आ जाइए, एक बार रिलोड कर लेता हूँ इसको मैं। उसके बाद देखिए मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए इसकी आईडी क्या है, फोर, ठीक है। और इस पर अगर मैं क्लिक करूँ तो देखिए इसकी आईडी क्या है, फाइव, ठीक है। तो आप समझ गए कि किस तरीके से यहाँ पे आपको आईडी दे रहा है। फाइल का नेम अगर मैं करूँ तो वो भी आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जिस तरीके से मैंने यहाँ से इसके एट्रीब्यूट से आईडी निकाल लिया है, इसी तरीके से आपको यहाँ पे फोल्डर और फाइल को भी यहाँ पे निकाल के रख लेना है एक वेरिएबल के अंदर, ठीक है। तो सिंपल से मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे एक वेरिएबल वापस से बना लेता हूँ, ठीक है। एक वेरिएबल बना लेता हूँ फोल्डर के नाम से ही, और यहाँ पे सिंपल से मैं क्या करूँगा, दिस डॉट एट्रीब्यूट, और यहाँ पे मैं जो फोल्डर एट्रीब्यूट है इसकी वैल्यू भी मैं यहाँ पे निकाल के रख लूँगा, ठीक है। उसके बाद सिंपल से जो फाइल है एक और वेरिएबल बना लूँगा यहाँ पे फाइल के नाम से, और यहाँ पे सिंपल से दिस डॉट एट्रीब्यूट मेथड को पास करूँगा, और यहाँ पे जो फाइल है एट्रीब्यूट उसकी भी वैल्यू भी मैं यहाँ पे निकाल लूँगा, ठीक है। अगर मैं अलर्ट के अंदर आईडी की जगह इस तरीके से फ़ाइल लिखूँ और सेव करके रन करूँगा तो देखिएगा आपको क्या देखने को मिलेगा। तो देखिए मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे चैप्टर टू उसका नाम मिल गया जावास्क्रिप्ट इसका, और इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए इसका नाम आपको मिल गया विद इन एक्सटेंशन के साथ में, ठीक है। तो अब कहना क्या है, आपको यहीं पे एजाक्स करना है फाइल को डिलीट करने के लिए, ठीक है। तो एजाक्स करते हैं, स्टार्ट करिए, डॉलर का साइन दीजिए, डॉट लगाइए और एजाक्स इस तरीके से पास कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे जो हम एजाक्स रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसका टाइप क्या होगा, उसका टाइप होगा आपका पोस्ट, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपको यूआरएल डालना होगा कि आप किस यूआरएल पे, मतलब किस यूआरएल पे एजाक्स करना चाहते हैं। तो हमें यहाँ पे एजाक्स करना होगा। इस पीएचपी पेज के अंदर आपको एक फ़ाइल बनाना होगा डिलीट फाइल डॉट पीएचपी के नाम से, ठीक है। तो मैं यहाँ यूआरएल में दे देता हूँ। पीएचपी फोल्डर के अंदर हमें क्या मिलेगा, delete underscore file dot P H P के नाम से एक फ़ाइल, जिसे कि अभी हम बनाएंगे, ठीक है ना। तो ये फ़ाइल हमें मिल जाएगी, मतलब फ़ाइल मिल तो जाएगी यहाँ पे जब हम बनाएंगे तो, लेकिन हम रिक्वेस्ट अभी किसका कर रहे हैं, इस फाइल का रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कॉमा पास करिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आपको ये तीनों जो डेटा है, ये तीनों के तीनों डेटा आपको यहाँ पे सेंड करने होंगे। तो यहाँ डेटा लिखिए इस तरीके से और यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट्स को इस तरीके से स्टार्ट करिए, ठीक है। और इसके अंदर आप की लिखिए पहले तो, तो मैंने ये आईडी एक की दे दिया है, जिससे कि मतलब जब हम ये पोस्ट रिक्वेस्ट कर रहे हैं ना, तो इस पेज के अंदर जो हम रिसीव करेंगे इस आईडी को, वो इस की से करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप आईडी इस तरीके से लिख सकते हैं, सेम की आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है ना। वेरिएबल के नाम का की भी आप दे सकते हैं, ठीक है। तो मैंने की आईडी की में आईडी वेरिएबल को असाइन कर दिया, फिर कॉमा दूंगा, फोल्डर के नाम से ही मैं यहाँ पे की बनाता हूँ और इसके अंदर फोल्डर वेरिएबल को ही इस तरीके से पास कर देता हूँ, ठीक है। फिर फाइल के नाम से की बनाता हूँ और फाइल वेरिएबल को इसमें पास कर देता हूँ, ठीक है। तो बस याद रखिएगा लास्ट वाले को कॉमा से सेपरेट करने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ पे और यहाँ पे आपको कॉमा से इसे सेपरेट करना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आप इसे कॉमा से सेपरेट कर दीजिए डेटा वाला, जो आपका प्रॉपर्टी था उसको मैं यहाँ से कॉमा सेपरेट कर दिया और यहाँ पे पास कर दीजिए सक्सेस प्रॉपर्टी को और उसके बाद इसमें आप लगा लीजिए इस फंक्शन को, ठीक है। तो इस फंक्शन में आपको क्या मिलेगा, रिस्पॉन्स मिल जाएगा, ठीक है। और आप इस रिस्पॉन्स को क्या करिए, अलर्ट कर दीजिए या तो कंसोल डॉट लॉग में प्रिंट कर दीजिए, ठीक है। तो मैं कंसोल में भी प्रिंट कर देता हूँ, ओके, कंसोल डॉट लॉग में भी और अलर्ट में भी, ताकि हमें दोनों तरफ से ही मैसेज मिल जाए, ठीक है। तो कंसोल डॉट लॉग में मैंने लिख दिया रिस्पॉन्स को और अलर्ट के अंदर भी मैं पास कर देता हूँ रिस्पॉन्स को, ठीक है। सेव कर लीजिए इसको। अभी तो रन कर नहीं सकते क्योंकि आपने अभी ये वाली फ़ाइल बनाई नहीं है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस नाम से फ़ाइल बना लेता हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए, ये जो PHP folder है, ये वाला PHP folder इसके अंदर बनाना है। तो राइट क्लिक करिए इसके ऊपर, न्यू फाइल पे क्लिक करिए और कंट्रोल एस से सेव कर लीजिए इसको, किस नाम से, delete underscore file dot P H P के नाम से, ठीक है। सेव के बटन पे क्लिक कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे PHP का जो सिंटेक्स होता है उसे आप लगा लीजिए और इसके अंदर सबसे पहला काम आपको क्या करना होगा, जो तीन डेटा आपने भेजे हैं उसे यहाँ पे रिसीव करना होगा। पहला आपने क्या भेजा था, आईडी, तो आईडी को आप इस तरीके से पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे रिसीव कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे की क्या दी थी मैंने, आईडी की ही दी थी, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक फोल्डर के नाम से वेरिएबल बना लिया और जो फोल्डर का नेम है पोस्ट में आया है उसको भी मैं यहाँ पे रिसीव कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इसको भी रिसीव कर लिया। एक और रह गया फाइल का नेम, तो मैं यहाँ पे फाइल लिखता हूँ वेरिएबल और यहाँ पे पोस्ट यूज़ करूँगा और यहाँ पे जो फाइल का नेम है उसको भी मैं निकाल के रख लेता हूँ कुछ इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, रिक्वायर कर लीजिए डेटाबेस से कनेक्शन, ठीक है। तो मैं यहाँ पे db.php को भी रिक्वायर यहाँ पे सबसे ऊपर कर लूँगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने डायरेक्ट क्यों लिख दिया, क्योंकि ये जो फाइल है ना delete file dot P H P इसी के साथ में ही है, देख लीजिए D B dot P H P file, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फाइल डिलीट करनी है फोल्डर के अंदर से, ठीक है। तो आपको यहाँ पे एक मेथड सीखना होगा, PHP के अंदर एक मेथड आता है फाइल डिलीट करने के लिए जिसका नाम है अनलिंक मेथड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ अनलिंक मेथड को, ठीक है। अब इस मेथड के अंदर क्या आपको डालना है, तो इस मेथड के अंदर आपको उस फाइल का यूआरएल डालना है जिस फाइल को आप डिलीट करना चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए, अभी मैं डिलीट करना चाहता हूँ इस डेटा फोल्डर के अंदर जो यूज़र टू फोल्डर है या फिर यूज़र थ्री फोल्डर के अंदर जो ये फाइल्स रखी हैं इनको डिलीट करना है, ठीक है। तो इसका पूरा यूआरएल आप यहाँ दोगे कैसे, ज़रा उसको समझिए। सबसे पहले देखिए आपकी डिलीट फाइल कहाँ पे है, PHP page में। तो PHP page से आपको सबसे पहले बाहर निकलना होगा, तभी जाके आपको ये डेटा फोल्डर मिलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ करता हूँ, सबसे पहले एक फोल्डर से बाहर निकल जाता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से निकल गया। उसके बाद मेरे को कौन सा फोल्डर मिलेगा, डेटा फोल्डर मिलेगा, ठीक है। इसके बाद मेरे को कौन सा फोल्डर खोलना होगा इन दोनों में से, जो यूज़र ने अभी लॉगिन किया होगा। तो याद है मैंने यहाँ पे भी वही फोल्डर का नाम यहाँ पे भेजा हुआ है, ठीक है। तो आप इस फोल्डर को यहाँ पे इस तरीके से कंकैटिनेट कर लीजिए, तो यहाँ पे वही फोल्डर का नाम आएगा जिस फोल्डर का मतलब जो यूज़र है वो लॉगिन होगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, वापस से इसे थोड़ा सा स्लैश को कंकैटिनेट करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको फाइल का नाम कंकैटिनेट करना है कि आप किस फाइल को डिलीट करना चाहते हो। तो यहाँ पे देख लीजिए वो फाइल नेम भी हमने यहाँ पे सेंड कर दिया है। तो इस फाइल वेरिएबल को मैं क्या करूँगा, यहाँ पे यूज़ कर लूँगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो इतना ही आपको करना है फाइल को डिलीट करने के लिए। इतना अगर कोड चल गया तो आपकी फ़ाइल समझ लिए कि समझ लीजिए कि डिलीट हो गई है। तो आप क्या करिए, इसको एक वेरिएबल में रख लीजिए। तो मैं डेल के नाम से एक वेरिएबल बना लेता हूँ और फिर इसे इफ़ कंडीशन में रख के चेक करूँगा, ठीक है। तो मैंने इस इफ़ इफ़ स्टार्ट किया और यहाँ पे मैं डेल को इस तरीके से पास कर देता हूँ और यहाँ पे पास कर दूँगा एको में मैसेज कि फ़ाइल डिलीटेड, तो यहाँ पे सक्सेस आ जाए, ठीक है, double C E double S success. और अगर ये फ़ाइल डिलीट नहीं होती है तो एल्स में यहाँ पे हमें एको से मैसेज आए फाइल नॉट डिलीटेड, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो इतना करने से क्या होगा, जैसे ही अगर आपकी फ़ाइल डिलीट हो जाएगी फोल्डर से तो मैसेज आ जाएगा सक्सेस, ठीक है। लेकिन यहाँ पे तो क्या होगा कि बस फोल्डर से आपकी फ़ाइल डिलीट होगी, लेकिन डेटाबेस से तो डिलीट नहीं होगी। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, साथ ही साथ डेटाबेस से भी अपनी फ़ाइल को डिलीट करना होगा, ठीक है। जहाँ आपने ये एंट्री करके रखी है ना डेटाबेस के अंदर, देखिए यहाँ पे मैं अगर इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए दो फाइल अभी अपलोडेड है, तो देखो दोनों फाइल का यहाँ पे स्टोरेज आया हुआ है, दोनों फाइल की डिटेल्स यहाँ पे आई हुई हैं, ठीक है ना। तो हमें इस डेटाबेस में से भी इन फाइल को डिलीट करना होगा। तो इसके लिए क्या है, कैसे डिलीट करेंगे आप, जहाँ पे आपने सक्सेस का मैसेज दिया ना एको वाला, आप इसको हटाइए और यहीं पे आपको क्या करना होगा, क्वेरी चलाना होगा, ठीक है। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्वेरी चलाता हूँ, डीबी के अंदर से क्वेरी मेथड को यूज़ करता हूँ, ठीक है, और इसी के अंदर ही डायरेक्ट क्वेरी राइट कर देता हूँ। छोटी सी क्वेरी है, समझिएगा यहाँ पे कैसे करना है। आपको लिखना होगा डिलीट, ठीक है, फ्रॉम, उसके बाद आपको टेबल का नाम लिखना है। टेबल का नाम किस टेबल के अंदर से आप रो को डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ देख लीजिए टेबल के नेम क्या है, यूज़र टू, यूज़र थ्री, मतलब सेम टू सेम फोल्डर के नेम पे ही है। तो आप यहाँ पे फोल्डर नेम का यूज़ कर सकते हैं, डायनेमिकली यहाँ पे टेबल का नाम रिटर्न आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने लिख दिया delete from this table where, यहाँ पे अब आपको कंडीशन लगानी है वेयर। अगर वेयर नहीं लगाएंगे ना तो क्या होगा कि सारे के सारे रो डिलीट हो जाएंगे, मतलब सारी की सारी फाइलें डिलीट हो जाएंगी।
तो मैं यहाँ पे लगाता हूँ where ID is equals to ID, ठीक है, ये वाला इस तरह से। देखिए मैंने यहाँ पे आईडी भी निकाल के रखी है ना कि वही आपका रो डिलीट हो जिस आईडी में ये वाली आईडी आपकी मैच कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप ये समझ गए होंगे कि मेरे को इन तीनों डेटा की ज़रूरत क्यों पड़ रही है फ़ाइल को डिलीट करने के लिए, ठीक है। तो समझ गए आप किस तरीके से क्वेरी लगानी है, ठीक है। तो चलिए ये क्वेरी तो आपकी रन कर गई होगी, ठीक है। तो इस क्वेरी को एक वेरिएबल में रख लीजिए। तो मैं यहाँ पे डेल अंडरस्कोर एसक्यूएल के नाम से एक वेरिएबल में रख लेता हूँ। अगर सक्सेसफुली आपकी फ़ाइल डिलीट हो गई होगी तो ये ट्रू रिटर्न करेगा। तो इसको आप इफ़ कंडीशन में रख के चेक कर लीजिए। तो मैंने इफ़ लगाया और इसमें इस तरीके से पास कर दिया। अगर ये फ़ाइल आपकी सक्सेसफुली डिलीट हो जाएगी तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ एको से मैसेज आ जाए सक्सेस का, ठीक है। लेकिन अगर ये फ़ाइल डिलीट नहीं होती है मतलब डेटाबेस से, तो एल्स आ जाए फेल्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ एको में पास कर देता हूँ फेल्ड, कुछ इस तरीके से। सेव कर लेते हैं और इसको अब हम रन करके चेक करते हैं कि जितनी भी हमने अभी कोडिंग करी है ये सारी की सारी, क्या ये सही से काम कर रही है कि नहीं, ठीक है। तो आ जाइए यहाँ पे और इसे एक बार मैं रिलोड कर लेता हूँ और देखिए मैं सिंपल से ये टास्क वाला देख रहे हैं ना, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है, या फिर इस पर क्लिक करता हूँ चैप्टर टू वाले पे। तो मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे मैसेज आ गया हमें रिस्पॉन्स में सक्सेस का। ओके के बटन पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे से तो ये रिमूव नहीं हुआ, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए एम बी भी कम नहीं हुई, one point zero eight M B show कर रहा है। पहले भी इतना ही शो कर रहा था, अभी भी इतना शो कर रहा है, ठीक है। एक बार रिलोड करिए यहाँ से, तो देखिए रिलोड करने पे क्या क्या चेंज हुआ है। यहाँ से तो डिलीट हट गया, मतलब यहाँ से तो डिलीट हो गया और आपके फाइल से भी डिलीट हो गया होगा। फाइल से मैं आपको दिखा सकता हूँ कैसे डिलीट हुआ होगा। यहाँ देख लीजिए यूज़र थ्री के अंदर पहले दो फाइल थी, लेकिन देखिए अब task dot T X T ही बची है, मतलब फोल्डर से भी डिलीट हो गया और डेटाबेस से भी डिलीट हो गया, ठीक है। तो जितना हमने लिखा था उतना ये सक्सेसफुली आपका काम कर रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये स्टोरेज कम नहीं हुआ, ठीक है। अब तो यहाँ पे ये कुछ ही के बी इसने लिए होंगे, एम बी तो लिया नहीं होगा टास्क ने। तो अब आपको साथ के साथ इस स्टोरेज को भी अपडेट करना होगा। तो मैं आपको यहाँ पे एक बात बताता हूँ, जिस तरीके से आपने फ़ाइल को अपलोड करते समय इस स्टोरेज को अपडेट किया था, ठीक उसी तरीके से आपको फ़ाइल को डिलीट करते वक्त भी इस स्टोरेज को अपडेट करना है। मतलब सेम कोड ही आपको यहाँ पे लिखना है, तो क्यों ना आप उसी कोड को कॉपी पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। तो मैं आपको कॉपी पेस्ट करके दिखाता हूँ कैसे होगा, ठीक है। तो देख लीजिए पीएचपी फोल्डर में आइए और देखिए अपलोड डॉट पीएचपी से आप क्या करते थे, फाइल को अपलोड करते थे, ठीक है। और जब देखिए यहाँ पे फाइल को अपलोड, जब आपकी फ़ाइल अपलोड हो जाती थी, यहाँ पे देखिए कहाँ पे हो रही है अपलोड, देखिए यहाँ पे मूव अपलोडेड फाइल देख रहे हैं, यहाँ पे हम यहाँ पे फाइल अपलोड कर देते थे, ठीक है। और अगर आपकी फ़ाइल सक्सेसफुली अपलोड हो जाती थी तो हमें यहीं पे मैसेज दे देते थे सक्सेस का।
लेकिन यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, उस स्टोरेज को भी अपडेट कर रहे हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे क्या किया है, इंसर्ट कर रहे हैं यहाँ पे, इंसर्ट इनटू यूज़र आईडी, ठीक है, मतलब यहाँ पे इंसर्ट वगैरह करके जो डेटाबेस के अंदर हमने इंसर्ट कर दिया, जो भी फाइल आपकी अपलोड हुई है उस फाइल को हमने डेटाबेस में भी उसकी एंट्री कर दी है। फिर उसके बाद यहाँ से देखिए, यहाँ से स्टोरेज को अपडेट करने का काम हो रहा है, देख रहे हैं यहाँ से एफ एस एस क्यू एल से देख लीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं हम किसको, फाइल साइज़ वाले कॉल्यूम को, ठीक है, और उसका टोटल निकाल रहे हैं। टोटल निकाल के एज कीवर्ड से एक यूएसडी कॉलम क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, उसी उसी टेबल में, ठीक है, और उसका सम निकाल करके इस कॉलम के अंदर हम उसका रख दे रहे हैं, ठीक है। फाइल साइज़ जो है ना आपका, मैं दिखाता हूँ यहाँ पे, जैसे फाइल साइज़ आपका कॉलम है तो इस कॉलम को पूरा टोटल करके एक नया कॉलम बन रहा है डायनेमिक, ठीक है, डायनेमिक कॉलम बन रहा है यूडीएस के नाम से, यूज्ड स्टोरेज के नाम से, और उसके अंदर इसका जो टोटल है चला जा रहा है, ठीक है। और किस टेबल से, तो देखिए वो टेबल का नाम यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, यूज़र आईडी फोल्डर। तो आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ से इसका पूरा कोड कॉपी करना है, और कहाँ तक कॉपी करना है मैं आपको बताता हूँ, ज़्यादा नहीं कॉपी करना है, यहाँ तक ही कॉपी करना है। देख लीजिए इफ़, ये if start है ना आपका, यहीं तक, ठीक है। इसको कर लीजिए आप कॉपी, ठीक है, और यहाँ डिलीट फाइल जो देख रहे हैं इसमें आ जाइए, और यहाँ पे एको वाला जो सक्सेस है इसको रिमूव करिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। और जो इसका इफ़ खुला हुआ है ना इसको ऐसे बंद कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ से फिर से समझने की कोशिश करिए, ये लाइन तो वैसे मैंने आपको समझा दी। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, टोटल निकाल के यूडीएस फोल्डर में रख ले रहे हैं फाइल साइज़ का, फाइल को डिलीट करने के बाद, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, हमने यूडीएस के अंदर निकाल के रख लिया, तो यूडीएस के अंदर से, यूडीएस के अंदर मतलब यूज्ड स्टोरेज के अंदर जितना फाइल साइज़ गया है उसको देखिए हमने यहाँ पे निकाल के रखा है total used file size variable में। अब कैसे निकला यहाँ पे देख लीजिए, आपको सब पता ही है, डेटाबेस के अंदर क्वेरी चली, रिस्पॉन्स आया, रिस्पॉन्स के अंदर से फैच एसेस को हमने यूज़ किया, तो यहाँ पे हमें मिल गया एसोसिएटिव एरे, और फिर एसोसिएटिव एरे के अंदर से यूज्ड स्टोरेज कॉलम को मैंने यहाँ पे एक्सेस कर लिया, ठीक है। तो ये जो टोटल हुआ होगा तो इसके अंदर पॉइंट पॉइंट में नंबर आया होगा, तो मैंने यहाँ पे राउंड मेथड लगा के इसे राउंड कर दिया, ठीक है। टू देने का मतलब पॉइंट के बाद की सिर्फ दो वैल्यू ही यहाँ पे आनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हुआ, और यहाँ पे हमने जो main total used file size था वो निकाल लिया, ठीक है। तो इसको निकालने के बाद आपको क्या करना था, यहाँ पे जो मेन टेबल था वहाँ पे स्टोरेज को अपडेट करना था। तो देखिए यहाँ पे अपडेट की क्वेरी चल रही है, update users table used storage is equals to total used file size. तो ये वाला वेरिएबल देखिए ये रहा। तो हम क्या कर रहे हैं, यूज्ड स्टोरेज के अंदर जो अभी लेटेस्ट वाला टोटल साइज़ था फाइल साइज़ का, ठीक है, टोटल यूज्ड फाइल साइज़ था, उसको हमने यहाँ पे अपडेट कर दिया, ठीक है। वेयर कहाँ पे अपडेट किया, किस ईमेल में, जहाँ पे यूज़र ईमेल अभी लॉगिन है, ठीक है। तो ये वाला जो आप देख रहे हैं ना यूज़र ईमेल, तो ये वाला वेरिएबल इस पेज में नहीं है, ठीक है। तो इसको आपको निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे, पहले तो यहाँ पे स्टार्ट कर लीजिए सेशन को, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ सेशन स्टार्ट कुछ इस तरीके से, और आप क्या करो प्रोफाइल डॉट पी एच पी के अंदर ही देख लीजिए ना, यहाँ पे हमने सेशन से निकाल के रखा हुआ है, कहाँ गया, ये रहा यूज़र ईमेल, कॉपी कर लीजिए इसको और यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। तो अब हमारे पास यहाँ पे ये यूज़र ईमेल भी आ गया है, ठीक है। और यहाँ पे वही क्वेरी चल गई है ये अपडेट वाली, कि अगर ये आपका स्टोरेज अगर अपडेट हो गया है तो क्या होना चाहिए, और अगर अपडेट नहीं हुआ है तो एल्स में यहाँ पे लिख दीजिए तो क्या होना चाहिए, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा। यहाँ पे अगर आप सिर्फ सक्सेस इस तरीके से पास कर देंगे, सिर्फ ऐसे ही लिख देंगे एको में, देखिए एको ई सी एच ओ अगर मैं ऐसे ही लिख दूँ एको के अंदर सक्सेस, ठीक है, और मैं यहाँ पे इस एल्स में लिख देता हूँ एको के अंदर स्टोरेज नॉट अपडेटेड, कुछ इस तरीके से, ठीक है। स्टोरेज की स्पेलिंग गलत है तो सही कर लेते हैं, स्टोरेज नॉट अपडेटेड, ओके। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से लिख लिया, ठीक है। अब आप इसे सेव कर लीजिए और आप इसे रन करके टेस्ट करिए, ठीक है। तो पहले मैं फ़ाइल कुछ अपलोड कर लेता हूँ, जैसे कि यही वाली फ़ाइल अपलोड कर लेता हूँ यहाँ से। तो देखिए फ़ाइल अपलोड हो गई, यहाँ पे आ गया 1.08 एम बी का स्टोरेज यहाँ पे है, ठीक है। देखिए मैं इसे रिलोड करता हूँ, अभी सब कुछ सही है यहाँ पे, ठीक है। अब मैं इस फाइल को क्या करता हूँ, डिलीट करता हूँ। तो देखिए ओके, मैंने यहाँ पे डिलीट किया तो देखिए यहाँ पे एक अनडिफाइंड वेरिएबल आ रहा है यूज़र आईडी फोल्डर का, ठीक है। तो इसको पहले सॉल्व करते हैं हम लोग, एक बार रिलोड करूँ मैं इसे। तो यहाँ आ जाइए ज़रा इसके अंदर डिलीट फाइल डॉट पी एच पी में, और यहाँ देखते हैं ये लिखा है ना यूज़र आईडी फोल्डर, मतलब हम यहाँ पे किस टेबल से इस सम को प्लस कर रहे हैं, मतलब इस फाइल साइज़ को प्लस कर रहे हैं, तो वो टेबल का नाम आपको यहाँ पे देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वेरिएबल तो बना नहीं है, लेकिन जो यहाँ पे टेबल का नाम आना चाहिए वो हमारे इस फोल्डर वेरिएबल के अंदर रखा हुआ है। तो आप इस फोल्डर को यहाँ पे इस तरीके से यूज़ कर लीजिए, ठीक है। तो अब आप इसे सेव करके रन करेंगे तो देखिएगा ये अब आपका सही से काम करेगा, ठीक है। लेकिन जो आपकी अभी फ़ाइल थी ना वो तो सक्सेसफुली यहाँ पे डिलीट हो चुकी है, ठीक है। जो हमने अभी एक बार क्लिक कर दिया तो यहाँ से वो फाइल डिलीट हो गई है। वापस से अब आपको क्या करना पड़ेगा, अपलोड करना पड़ेगा। तो मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे यही फाइल को अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। देखिए फाइल अपलोड हो गई।
अब क्या करते हैं, अब इसे डिलीट करते हैं। तो देखिए अब मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे क्या आ गया, मैसेज सक्सेस का मैसेज आ गया और यहाँ देखिए 1.8 MB स्टोरेज आपको देखने को अभी मिल रहा है। ठीक है, ओके करता हूँ। तो देखिए अभी यहाँ पे इंस्टेंट तो चेंज नहीं हुआ है, लेकिन अगर आप इसे रीलोड करेंगे तो देखिए यहाँ पे ये आपको चेंजेस दिख जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या हुआ है, डिलीट हो गई आपकी फ़ाइल और यहाँ पे स्टोरेज भी अपडेट हो गया है, लेकिन इंस्टेंट चेंज नहीं दिख रहा है। कब चेंज दिख रहा है, रिलोड करने पे। ठीक है, तो इसको इंस्टेंट चेंज में भी हम बदल देंगे। अब वो कैसे होगा इंस्टेंट चेंज, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही हम अपलोड फाइल पे क्लिक करते हैं, ठीक है, और कोई भी फाइल अपलोड करते हैं तो यहाँ पे जिस तरीके से इंस्टेंट चेंज आपको दिखता है, यही इंस्टेंट चेंज हम डिलीट में भी लगाना है। तो इसी का कोड ही हम इसमें पेस्ट कर देंगे। जैसे अभी हमने कोड कॉपी पेस्ट किया, वैसे ही इस इंस्टेंट चेंज होने का जो कोड है उसको भी हमें कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, अब ये कैसे होगा जरा वो देख लीजिए। यहाँ देखिए अपलोड डॉट पी एच पी के अंदर ये सक्सेस मैसेज हमने किस तरीके से दिया है, यहाँ पे एरे के अंदर दिया है। ठीक है, तो आपको इसके अंदर भी डिलीट फाइल के अंदर भी जो मैसेज है वो इसी तरीके से एरे में ही देना है। ठीक है, तो आप क्या करिए, इसका यही वाला एको वाला कोड है ना, इसी को कॉपी कर लीजिए एरे वाले को, और डिलीट फाइल के अंदर जहाँ आपने सक्सेस दिया है ना वहाँ पे आप इसे इस तरीके से पेस्ट कर दीजिए, और यहाँ पे फाइल अपलोड सक्सेसफुली की जगह लिख दीजिए फाइल डिलीट सक्सेसफुली। ठीक है, और यहाँ पे देख लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ आप इस एरे में क्या-क्या भेज रहे हैं। एक तो मैसेज नाम की की भेज रहे हैं जिसमें आपने ये मैसेज दिया है, और दूसरा यूज्ड स्टोरेज नाम की आप की बना रहे हैं जिसके अंदर जो फाइनल स्टोरेज आपका यहाँ पे आया है उसको आप यहाँ पे भेज रहे हैं। ठीक है, तो ये दो चीज़ आप यहाँ पे भेज रहे हैं। ओके, और साथ ही साथ यहाँ देखिए नीचे जो हमने ये तीन मैसेज इस तरीके से सिंपल वे में दिए हैं, तो आपको इसको भी सही तरीके से देना होगा। तो आप क्या करिए, इसी को कोड को कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर लीजिए, और जो ये मैसेज है ना स्टोरेज डॉट अपडेटेड का, इसको यहाँ से कट करके इस मैसेज वाले की के वैल्यू में इस तरीके से पास कर दीजिए। और इसके अंदर हमें यूज्ड स्टोरेज देने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इस यूज्ड स्टोरेज को पूरा यहाँ से इस तरह से कट कर लीजिए। ठीक है, मतलब एक ही यहाँ पे की होनी चाहिए मैसेज की। और ये वाला जो एको है इसको आप हटा दीजिए। ठीक है, फिर से इस वाले को कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे जो फील्ड लिखा है ना, यहाँ पेस्ट करके जो फील्ड है इसको यहाँ से हटाइए और इस मैसेज के अंदर ये फील्ड ऐसे पास कर दीजिए। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे ये फाइल नॉट डिलीटेड वाला भी है, तो इसको भी आप क्या करिए, सिंपल से पेस्ट करिए और यहाँ पे फाइल नॉट डिलीटेड को यहाँ से हटाइए और यहाँ पे इस तरह से अपडेट कर दीजिए और ये वाला एको हटा दीजिए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे करना होगा। थोड़ा सा मैसेज हमें अलग तरीके से देना है क्योंकि हमें उस प्रोग्रेस बार को डायनेमिकली कंट्रोल करना है, ठीक है। तो इतना आपने कर लिया। अब आप इसे सेव कर लीजिए डिलीट फाइल को, और वापस से आ जाइए कहाँ पे, my files dot P H P पे, जहाँ पे आपने यहाँ पे अलर्ट और कंसोल डॉट लॉग के अंदर अपना रिस्पॉन्स को प्रिंट आउट किया है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको एक कोड कॉपी पेस्ट करना है, सेम टू सेम कोड है, मैं बताता हूँ आपको कहाँ पे है वो कोड, प्रोफाइल डॉट पी एच पी के अंदर। आइए जरा प्रोफाइल डॉट पी एच पी में और जो देखिए अपलोड का कोड आपने कहाँ पे किया है। तो देखिए यहाँ पे ये रहा अपलोड का कोड, देख रहे हैं ना, अपलोड डॉट क्लिक, अपलोड का यहाँ पे हमने कोड किया हुआ है, ठीक है। तो अपलोड के एजाक्स के अंदर देखिए कहाँ पे सक्सेस आया हुआ है, तो देखिए ये रहा सक्सेस आया हुआ है, ठीक है। तो आपको सिंपल करना क्या है, यहाँ से लेकर के ये इफ़ वाला कोड है ना, इफ़ वाला कोड और ये एल्स वाला कोड, ये सारा कोड आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है, यहाँ तक, ठीक है। ये वेरिएबल से लेकर के जहाँ पे एल्स ख़त्म हो रहा है ये सारा कोड कॉपी करना है, तो इसे कॉपी कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद ये delete file dot P H P है ना, sorry my files dot P H P है, इसके सक्सेस के अंदर ये हटाइए कंसोल और अलर्ट को और इसके अंदर इस तरीके से पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हमने डायनेमिकली जो प्रोग्रेस बार अपडेट हो रहा है उसका हमने इसके अंदर कोड करके रखा हुआ है, यहाँ देख लीजिए ना, विड्थ वगैरह सब कुछ हमने करके रखा है। बस अब आपको एक बार इसे रीचेक करना है और कुछ नहीं करना है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे जेसन डॉट पार्स करेंगे रिस्पॉन्स को, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट निकल के आएगा, ठीक है। ये वाली लाइन डिलीट कर दीजिएगा, ये हमें ज़रूरत नहीं है इसकी, तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। और ऑब्जेक्ट के अंदर से मैसेज जो भी होगा वो यहाँ पे हमें चेक करना है, तो यहाँ पे अपलोड सक्सेसफुली है, तो वहाँ पे हमने देखिए क्या मैसेज दिया था, फाइल डिलीट सक्सेसफुली, ठीक है ना। तो इसको आप कॉपी करके यहाँ पे इससे कंपैरिजन कर लीजिएगा, ठीक है। फाइल डिलीट सक्सेसफुली अगर आता है तो क्या होना चाहिए, अगर फाइल डिलीट सक्सेसफुली आता है तो ऑब्जेक्ट के अंदर से यूज स्टोरेज निकलेगा। तो यूज स्टोरेज क्या है, जो आपने यहाँ से ये की भेजी है, ठीक है। तो ये भेजेगा यहाँ से, ठीक है, और इसे मल्टीप्लाई करेगा ये और डिवाइड कर देगा किससे, टोटल स्टोरेज से। ओके, सो देखिए टोटल स्टोरेज का जो वेरिएबल है ना वो हमारे इस my files dot P H P में नहीं है, तो इसे आप निकाल लीजिए। कैसे निकालेंगे जो देखिए ऊपर आइए, देखिए यहाँ पे यूज़र डेटा आप निकाल ही रहे हैं, प्रोफाइल डॉट पी एच पी में आओ ज़रा और ऊपर भी आओ यहाँ पे, तो देखो यहाँ पे आपने टोटल स्टोरेज निकाल के रखा है। कॉपी कर लो सीधा इसी को यहीं से और यहीं पे यूज़र आईडी के नीचे इस तरीके से पेस्ट कर लो, ठीक है। क्योंकि देखो ना यहाँ पे फेच एसोस का जो आप निकाल रहे हो यूज़र डेटा एरे में रख रहे हो, तो यूज़र डेटा एरे के अंदर से ही हमें स्टोरेज निकाल लिया। बस ये हो गया आपका यहाँ टोटल स्टोरेज का वेरिएबल नहीं था तो वो यहाँ पे आ गया है। ठीक है, अब आ जाइए वापस से नीचे एजाक्स के अंदर। ठीक है, और देख लेते हैं, इसको रीचेक कर लेते हैं एक बार फिर से। तो यहाँ पे टोटल स्टोरेज आ गया और यहाँ पे न्यू परसेंटेज जो भी होगी वो निकल जाएगी और ऑटोमेटिकली यहाँ पे सब कुछ अपडेट हो जाएगा। और यहाँ पे ये भी वेरिएबल वगैरह सब बनेगा, सब कुछ होगा काम। बस हाँ, इस चीज़ को देख लीजिए, ये माई फाइल्स देख रहे हैं ना, इसको हटा दीजिएगा। ये क्योंकि यहाँ पे ये वेरिएबल मतलब ये फंक्शन यहाँ पे नहीं है तो ये एग्जीक्यूट नहीं करेगा आपका फंक्शन, इस वजह से उसको हमने हटा दिया। ठीक है, बाकी सारा कोड सेम टू सेम ऐसा ही रहेगा। बस अब आप इसे सेव कर लीजिए और रन करके एक बार टेस्ट कर लीजिए। ठीक है, तो मैं इसे एक बार रिलोड कर लेता हूँ और देखिए मैं क्या करता हूँ, चैप्टर नंबर टू है पीडीएफ, इसको डिलीट करता हूँ। आप स्टोरेज पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, सो देखिए मैंने इस पर क्लिक किया और देखिए फाइल डिलीट सक्सेसफुली मैसेज आया और देखिए स्टोरेज डायनेमिकली ऑटोमेटिकली यहाँ पे कम हो गया। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमने ये सब काम किया है। बस अब यहाँ पे एक छोटा सा बग और रह गया है कि जब मैंने इसे डिलीट कर दिया तो ये यहाँ क्या कर रहा है, चैप्टर टू का पीडीएफ, इसे जब मैं रिलोड करूँगा तब जाएगा ये। ठीक है, तो अब इसे रिलोड हमें करने की ज़रूरत ना पड़े, डायरेक्ट ये डिलीट हो जाए क्लिक होते ही, ऐसा कुछ होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको जो इसका ये पेरेंट एलिमेंट है ना, ये वाला, इसको सेलेक्ट करना पड़ेगा और इसमें रिमूव मेथड आप लगा देंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो आप क्या करिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे ना जब आप डिलीट पे क्लिक करवा रहे हैं ना, तो यहाँ पे आप क्या करिए, एक वेरिएबल बनाइए सी ई के नाम से। सी ई मतलब है क्लिक एलिमेंट या फिर क्लिकेबल एलिमेंट आप समझ लीजिए, इस तरीके से मैंने यहाँ पे बनाया है। और इसके अंदर आप क्या करिए, उस एलिमेंट को इस तरीके से सेलेक्ट करके रख लीजिए जिस एलिमेंट पे क्लिक हुआ है। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, इस एलिमेंट के माध्यम से इसका पेरेंट एलिमेंट निकाल लेंगे। ठीक है, कैसे निकालेंगे जो दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे आइए नीचे, जहाँ अपलोड मैसेज आपका, जब आपको पास ये मैसेज आ रहा है ना अपलोड वाला, डिलीट वाला मैसेज आ रहा है कि आपका जो फाइल डिलीट हो गया सक्सेसफुली, उसके नीचे यहाँ पे आइए और जो सी ई वेरिएबल हमने ऊपर बनाया था उसको इस तरीके से हाँ सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, या फिर हाँ ऐसे ही सेलेक्ट कर लीजिए सी ई वेरिएबल को। ठीक है, कुछ इस तरीके से। और इसके अंदर एक पेरेंट नाम का आपके पास एक मेथड मिलता है, देखिए parent, P A R E N T. ठीक है, अगर पेरेंट नाम का यहाँ पे मैं मेथड लगाऊंगा तो ये मेरे को क्या निकाल के देगा मैं आपको बताता हूँ। पहले आप क्या करिए, इसे कंसोल डॉट लॉग में प्रिंट करिए। ठीक है, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा अच्छे से। सो, मैंने यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग में इसे इस तरीके से प्रिंट किया। ठीक है, और अभी मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ, जैसे कि देख लीजिए ये आपका डिलीट बटन है, मैं इस पर राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करता हूँ और यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये रहा आपका मेन आई, ठीक है। अब इस आई का मेन डिव कौन सा है, देखिए ये वाला डिव है जिसमें आपने डिस्प्ले फ्लेक्स लगाया है और जस्टिफाई कंटेंट अराउंड लगा हुआ है, ठीक है ना। तो अभी अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो अभी कौन सा डिव आएगा, पेरेंट के माध्यम से ये वाला डिव मेरे को मिल जाएगा, ठीक है। देखिएगा कंसोल में मैं इसे रिलोड करता हूँ एक बार और फिर क्लिक करता हूँ, तो देखिए मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए मिल गया, देखो डिव आ गया यहाँ पे, div dot d flex dot justify content around वाला, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था यहाँ एलिमेंट के अंदर, ठीक है, वही डिव आपको यहाँ पे मिल गया, ठीक है। अगर आप इस डिव का, जो ये डिव आया ना, इस डिव का भी आप पेरेंट निकालना चाहते हैं तो आपको इसमें फिर से पेरेंट लगाना पड़ेगा, डॉट देके पेरेंट, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे होगा क्या कि पेरेंट का पेरेंट निकल जाएगा। जैसे कि देखिए फिर से मैं आपको समझाता हूँ, जैसे कि देख रहे हैं ना, ये रहा आपका आई, ठीक है, इस आई का मेन पेरेंट एलिमेंट कौन सा है, ये वाला डिव, ठीक है, ये वाला डिव है। तो इस डिव का पेरेंट एलिमेंट कौन सा है, ये वाला डिव, ठीक है। फिर इस डिव का पेरेंट कौन सा है, इस डिव का पेरेंट है आपका, मैं बताता हूँ, इस डिव का पेरेंट है आपका ये वाला डिव, और इस डिव का पेरेंट है ये वाला डिव। मतलब हमें कौन सा डिव चाहिए, ये वाला। मतलब हम यहाँ पे कितनी बार पेरेंट निकालेंगे, चार बार जब हम पेरेंट निकालेंगे तब जा कर के आपको ये वाला डिव मिलने वाला है, कॉलम वाला, ठीक है। तो मेरे को यहाँ पे नीचे क्या करना पड़ेगा, चार बार पेरेंट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फोर टाइम्स पेरेंट को ऐसे राइट कर लेता हूँ, ठीक है। तो दो बार तो राइट कर ही रखा है और दो बार और राइट कर लेता हूँ, ठीक है। अब आप इसे कंसोल डॉट लॉग में ही रहने दीजिए फ़िलहाल, सेव कर लीजिए और रिलोड करके मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ, ठीक है। पहले तो अब यहाँ पे सारे के सारे ही डिलीट हो गए, अपलोड कर लेते हैं। पहले तो अपलोड कर लिया इसको, इसको भी मैं अपलोड कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो जैसे ही देखिए मैंने क्लिक किया तो देखिए मेरे को कौन सा वाला डिव मिल गया, कॉलम वाला डिव मिल गया, कॉल एम डी फोर वाला, ठीक है। तो बस अब आपको करना क्या है, जैसे ही इस बटन पे क्लिक होता है वैसे ही आप इस डिव को रिमूव कर दीजिए, तो ये आपका क्लिक होते ही यहाँ से भी रिमूव हो जाएगा अगर यहाँ से ये डिलीट हो गया है तो, ठीक है। तो सिंपल से अब मैं इसे कंसोल डॉट लॉग से निकालता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से, और इसी के अंदर यहाँ पे रिमूव मेथड को इस तरीके से पास कर देता हूँ और इसे सेव कर लेता हूँ। तो इतना करने से क्या होगा कि जैसे ही आप जिस फाइल को डिलीट करेंगे वो यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा और सब जगह से डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले एक फ़ाइल को अपलोड कर लेता हूँ, जैसे यही फ़ाइल है इसी को अपलोड कर लिया, ठीक है। देखिए आ गया फ़ाइल अपलोड सक्सेसफुली। अब देखिए मैं इसे डिलीट करता हूँ, ध्यान से देखिएगा, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ से भी डिलीट, यहाँ से भी ख़त्म, और यहाँ मैसेज आ गया फ़ाइल डिलीट successfully. तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में अब आ गया होगा कि आप किस तरीके से फ़ाइल को डिलीट करने वाला यहाँ पे प्रोग्राम बनाएंगे। और यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया है। यहाँ पे हमने जो चीज़ पहले बना के रखी है उसको ही हमने दोबारा से यूज़ कर लिया है, क्योंकि एक ही कोड को बार बार करना ये सही नहीं होगा, ठीक है। मतलब बार बार आप उसी का एल्गोरिथम बार बार लगाओगे तो वो सही से काम नहीं करेगा। इससे बढ़िया यही है कि आप कोड को वहाँ से कॉपी करो, पेस्ट करो, अपना टाइम बचाओ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ सही से आपको समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे फ़िलहाल सब कुछ बन चुका है। माई फाइल्स, फेवरेट फाइल्स तो नहीं बना। अच्छा, मैं आपको फेवरेट फाइल्स अगर टास्क में दूँ तो मे बी आप बना सकते हैं फेवरेट फाइल्स में, ठीक है। या फिर आप छोड़ो फेवरेट फाइल्स, आप एक काम करो, मैं आपको चलिए एक टास्क देता हूँ, आपको बनाना है। अगर आपने बना दिया तो समझ लीजिए आपको अच्छे से पीएचपी आ चुका है। टास्क क्या है ज़रा उसको ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए एक ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे जब एक बार क्लिक हो तो इस तरीके से ओपन हो, ठीक है। और इसमें से जो भी आप फ़ोटो सेलेक्ट करो, ठीक है, जो भी आप फ़ोटो सेट सेलेक्ट करो वो यहाँ पे सेट हो जानी चाहिए। बस इतना ही आपको काम करना है। और अगर फिर से इसी के ऊपर क्लिक करके फ़ोटो चेंज करना है तो फ़ोटो भी चेंज हो सके। मतलब आपको इसके इस प्रोफाइल जो है ना, इसका काम करना है। अब आप कहाँ स्टोर करोगे प्रोफाइल की फ़ोटो और डेटाबेस में कहाँ रखोगे, ये आपको सोचना है, ठीक है। तो आप क्या करिएगा, इस जो ये फीचर है ना प्रोफाइल पिक्चर वाला, इसको बनाने की कोशिश करिएगा। अगर आपने बना दिया तो समझ लीजिएगा कि आपको पीएचपी और जावास्क्रिप्ट अच्छे से आ गया है, ठीक है। और एक काम करिएगा, इस इस फीचर को बनाते वक्त आप जो ये मेन प्रोजेक्ट है ना, इस प्रोजेक्ट की कॉपी करके रख लीजिएगा, पता चले कि आप इसको बनाते बनाते पूरा प्रोजेक्ट ही इधर से उधर हो जाए, ठीक है। तो एक काम करिएगा, इसको कॉपी करने के बाद ही आप इसको बनाइएगा, ठीक है। तो ये टास्क दे रहा हूँ मैं आपको, तो इसको ज़रूर बना के आप दिखाइएगा और मेरे को मेल पे सेंड करिएगा। सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching our video, have a nice day.